नमस्ते दोस्तों, मैं प्राध्यापक एम आर जोशी, श्री शारदा भवन शिक्षण संस्था का अध्यापक महाविद्यालय नांदेड़, यहाँ पर सहयोगी प्राध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ। मैं आपके सामने हिंदी टीचिंग मेथड की MCQ क्वेश्चन बैंक प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। इस कार्य के लिए मुझे हमारे principal madam doctor Anuradha Raut और dean madam doctor Vaijanta Patil, इन्होंने मार्गदर्शन और प्रेरणा दी है। चलो तो हम देखते हैं अध्यापन पद्धति हिंदी के MCQ 20 क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है, हिंदी शिक्षक का महत्वपूर्ण कार्य होता है अध्यापन, कक्षा प्रबंधन, मूल्यांकन, नियोजन। तो हिंदी शिक्षक का महत्वपूर्ण कार्य होता है अध्यापन। अध्यापन के बाद कक्षा प्रबंधन, बाद में नियोजन, बाद में मूल्यांकन, लेकिन महत्वपूर्ण कार्य है अध्यापन। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा साधन निरीक्षण तंत्र का साधन है? प्रश्नावली, समाजमिति तालिका, मापनी, साक्षात्कार। प्रश्नावली संशोधन कार्य में उपयुक्त साधन है। समाजमिति तालिका लोगों के परस्पर संबंध के आकलन के बारे में उपयुक्त है और साक्षात्कार आत्मनिरीक्षण का साधन है। मापनी जिसे निरीक्षण तंत्र का साधन कहते हैं और हिंदी में रेटिंग, अंग्रेजी में उसे रेटिंग स्केल कहते हैं, हिंदी में मापनी कहते हैं। तो हमारा सही जवाब है मापनी। अगला क्वेश्चन है, हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? रोमन, फारसी, देवनागरी, गुरुमुखी। तो सही जवाब है देवनागरी। संस्कृत और मराठी भाषाओं की भी लिपि देवनागरी है। अगला सवाल है, मूल्यांकन की प्रक्रिया में सबसे पहले क्या किया जाता है? उद्देश्यों का निर्धारण किया जाता है, मूल्यांकन के साधनों का चयन किया जाता है, अधिगम क्रियाओं का आयोजन किया जाता है, अध्यापन साधनों का चयन किया जाता है। तो सही आंसर है उद्देश्यों का निर्धारण किया जाता है, बाद में अधिगम क्रियाओं का आयोजन किया जाता है और लास्ट में मूल्यांकन के साधनों का चयन किया जाता है, जिसे मूल्यमापन का त्रिकोण तैयार हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, भाषा के चिन्हों द्वारा अभिव्यक्त करने के माध्यम को क्या कहते हैं? व्याकरण, अक्षर, लिपि, मात्रा। तो सही जवाब है लिपि कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्याय वार्षिक नियोजन से संबंधित है? किसी भी शिक्षक को अध्यापन के लिए नियोजन कार्य करना पड़ता है, पहले वार्षिक नियोजन करना पड़ता है, बाद में घटक नियोजन और बाद में पाठ नियोजन आता है। तो इसमें पर्याय है आशय का विश्लेषण, मूल्यांकन के साधनों का चयन, इकाई के ऊपर कसौटी का निर्माण, पढ़ाने के लिए साल में उपलब्ध दिन। तो इसमें जो पर्याय वार्षिक नियोजन से संबंधित है वह है पढ़ाने के लिए साल में उपलब्ध दिन।
अगला सवाल है, किस दिन को पारित भारत के संविधान के अनुच्छेद 343 के अनुसार हिंदी को भारत की राजभाषा की मान्यता प्राप्त हुई? तुम्हें मालूम है कि हिंदी दिन 14 सितंबर को मनाया जाता है। तो इसमें कौन सा पर्याय है? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, चौदह सितंबर उन्नीस सौ बावन, चौदह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ, चौदह सितंबर उन्नीस सौ पचास। तो सही जवाब है चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास। यह सही जवाब है। अगला सवाल, छात्र मुहावरों का अपने वाक्य में प्रयोग करता है, यह स्पष्टीकरण विधान किस उद्देश्य का स्तर बताता है? ज्ञान, अभिरुचि, उपयोजन, आकलन। तो मुहावरा का, मुहावरों का अपने वाक्य में प्रयोग करना ये एप्लीकेशन यानी उपयोजन स्तर बताता है। उपयोजन यह उद्देश्य का स्तर बताता है। अगला सवाल है, निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य क्या होता है? छात्रों के संपादन क्षमता को जांचना होता है, अधिगम की प्रक्रिया के अवरोधक कारणों को ढूंढना होता है, छात्रों की अभियोग्यता क्षमता को जांचना होता है, छात्रों के पूर्व ज्ञान के बारे में पता लगाना होता है। तो इसमें सही आंसर है, सही आंसर है अधिगम की प्रक्रिया के अवरोधक कारणों को ढूंढना, यह सही जवाब है। अगला सवाल है, हिंदी भाषा शिक्षक के पास कौन सा गुण होना चाहिए या होने चाहिए? हिंदी भाषा पर प्रभुत्व, अध्यापन विधियों का ज्ञान, बाल मानस शास्त्र का ज्ञान, उपरोक्त सभी। हिंदी भाषा के शिक्षक के पास अध्यापन विधियों का ज्ञान होना चाहिए, भाषा पर प्रभुत्व होना चाहिए, बाल मानस शास्त्र का ज्ञान भी होना चाहिए और इसलिए उपरोक्त सभी यह पर्याय राइट है। अगला सवाल है, त्रिमिति पत्रक किसे संबंधित होता है? घटक नियोजन, वार्षिक नियोजन, घटक के ऊपर कसौटी, निदानात्मक परीक्षण। घटक के ऊपर जो कसौटी ली जाती है इसके लिए हम त्रिमिति पत्रक तैयार करते हैं, जिसे हम संविधान तख्ता या ब्लूप्रिंट कहते हैं। तो सही आंसर है घटक के ऊपर कसौटी। अगला सवाल है, यह श्राव्य साधन नहीं है, कौन सा? Tape recorder, radio, CD player, model. Tape tape recorder श्राव्य साधन है, रेडियो श्राव्य साधन है, सीडी प्लेयर भी है, मॉडल यानी प्रतिकृति यह साधन नहीं है। जब हम किसी प्रतिकृति बनाते हैं, जैसे ताजमहल की प्रतिकृति बनाते हैं, या इग्लू जो टुंड्रा प्रदेश में मकान रहता है वो इग्लू का मॉडल, ये मॉडल होते तो प्रतिकृति, यह श्राव्य साधन नहीं होती है, ये सिर्फ दृक साधन होता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की किस धारा में हिंदी भाषा के विकास के निर्देश दिए गए हैं? तीन सौ तैतालीस, तीन सौ पचास, तीन सौ इक्यावन और तीन सौ छप्पन। तो तीन सौ इक्यावन, थ्री फिफ्टी वन यह सही जवाब है।
अगला प्रश्न है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न के बारे में सही विधान कौन सा है? छात्रों की विचार अभिव्यक्त करने की क्षमता जांचने के लिए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का प्रयोग किया जाता है। बहुविकल्पीय प्रश्न यह वस्तुनिष्ठ प्रश्न का एक प्रकार है। मुहावरे और अलंकारिक भाषा की प्रयोग करने की छात्रों की क्षमता पहचानने के लिए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का प्रयोग किया जाता है। और लास्ट पर्याय अलग अलग परीक्षक वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का सही उत्तर होने पर भी अलग अलग गुण प्रदान करते हैं। तो इसमें सही जो जवाब है वह है बहुविकल्पीय प्रश्न, यह वस्तुनिष्ठ प्रश्न का प्रकार है, जिसे हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कहते हैं। अभिव्यक्त करने की क्षमता जांचने के लिए निबंध प्रश्न, ऐसे टाइप क्वेश्चंस का प्रयोग किया जाता है। मुहावरे और आलंकारिक भाषा का प्रयोग करने के लिए भी निबंध प्रश्न, जिसे दीर्घोत्तरी प्रश्न कहा जाता है, उसका उपयोग किया जाता है। वस्तुनिष्ठ प्रश्न जांचने के बाद सब परीक्षक अलग अलग गुण प्रदान नहीं कर सकते, उसे समान गुण प्रदान करना पड़ता है। इसलिए सही जवाब है बहुविकल्पीय प्रश्न। यह वस्तुनिष्ठ प्रश्न का एक प्रकार है, जिसे हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, भाषा प्रयोगशाला में कौन कौन सी चीजें होनी चाहिए? स्मार्टफोन और टेप रिकॉर्डर, सीडी प्लेयर और ग्रामोफोन, डीवीडी और रेडियो, उपरोक्त सभी। तो smartphone, tape recorder, CD player, gramophone, DVD, radio ये संप्रेषण के साधन है और भाषा के लिए बहुत महत्वपूर्ण साधन है, इसलिए उपरोक्त सभी। अगला सवाल है, भाषा शिक्षण का प्रारंभ कौन सी क्रिया से होता होता है? भाषा शिक्षण का प्रारंभ कौन सी क्रिया से होता है? सुनना, लिखना, पढ़ना, बोलना। भाषा अनुकरण के माध्यम से सीख ली जाती है, इसलिए सुनना, पहले सुनने की प्रक्रिया, बाद में बोलने की प्रक्रिया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी जगह पर आधुनिक उपकरणों द्वारा छात्रों को भाषा उच्चारण सिखाया जाता है? शास्त्र प्रयोगशाला, भाषा प्रयोगशाला, दूरस्थ शिक्षा केंद्र, आकाशवाणी भवन। तो सही जवाब है भाषा प्रयोगशाला। निदान का अर्थ है अधिगम संबंधी कठिनाइयां और कमियों के स्वरूप का निर्धारण। यह व्याख्या निम्नलिखित किस विद्वान विद्वानों की है? कार्टर गुड, मर्सेल, गुड और ब्राफी, योकम और सिम्पसन। सही जवाब है कार्टर गुड। अगला क्वेश्चन है, जिस उद्देश्य के लिए परीक्षण तैयार किया है, यदि वह उसकी पूर्ति करता है तो वह कहलाएगा, क्या कहलाएगा? विषय परीक्षण, विश्वसनीय परीक्षण, वैध परीक्षण, वस्तुनिष्ठ परीक्षण। तो उसे हम वैध परीक्षण कहते हैं। अगला सवाल लास्ट, के पश्चात उपचारात्मक अध्यापन होता है? किस परीक्षण के पश्चात उपचारात्मक अध्यापन होता है? निदानात्मक परीक्षण, क्षमता परीक्षण, अभियोग्यता परीक्षण, व्यक्तिमत्व परीक्षण। सही जवाब है निदानात्मक परीक्षण। डायग्नोस्टिक टेस्टिंग के बाद उपचारात्मक अध्यापन, जिसे हम जिसे हम अंग्रेजी में रेमेडियल टीचिंग कहते हैं, वो होता है। निदानात्मक परीक्षण के पश्चात उपचारात्मक अध्यापन की क्रिया होती है। धन्यवाद, शुभेच्छा, बेस्ट विशेष।